हाई गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये लूक इंडियन वेडिंग मेकप लूक वीडियो में आगे बड़े उसे पहले आपको करना एक काम प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में प्रेस करें सब्सक्राइब बटन के साथ वाला बैल आइकन जिसे मेरे लेटेस्ट अबडेटेड वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे सबसे बहले साथ ही मेरे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरू कि इस लुक को क्रेट करने के लिए मैं जो भी प्रोड़क्स यूज कर रहे हूं इसकी डिटे काफी अफोड़ेबल है और काफी देर तक मैरे मेकप को टिकाय रखता है और ओली स्किन के लिए काफी अच्छा है और कॉम्बिनिशन स्किन के लिए और ड्राय स्किन के लिए तो यह काफी बैस्ट है फेस पर जो भी डाक्नेस है उसे हाइड करने के लिए मैं यूज कर रह इसको में ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से ब्लेंड कर लोंगी फाउंडेशन के लिए मैं यूज कर रहीं नल्फ एचडी फाउंडेशन मेरा शेड़ जीरो टू मैंने लिया इतना सा यह फाउंडेशन गाइस काफी अच्छा है इसके पर काफी अची कवरेज देता है और मैंने इसका एक सेपरेट रिव्यू भी बनाया है आप चाहो तो वो वीडियो चेक आउट कर सकते हैं उसका लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में दे दूँगी झाल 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 फाउंडेशन के बाद हाइलाइटिंग कंसीलर के लिए मैं यूज़ करूँ एले गल प्रो कंसीलर मेरा शेड है क्रीमी बेज कंसीलर को ब्लेंड करने के लिए मैं यूज़ करूँ नाय का ब्यूटी ब्लेंडर कंसीलर और झाल झाल कंसीलर और ओलावर फेस को सेक करने के लिए मैं यूज़ करने के लिए मैं यूज़ करूँ शूगर कॉंपक्क पावडर और मेरा शेड है जीरो टू कैपचिनो मैं में यूज़ कर यह यूज़ करेहीं हम वी फेस ब्लुश एंड कंटोर कीड इस पैलेट में से में यूज़ करोंगी कंटोर के लिए और यह पीची पिंकिश जो शेड़ यह में यूज़ करोंगी बलश के यह पैलेट काफी अच्छा है गाज यह इंडिन स्किन टोन पर काफी सूट करता है तो आप इसे ट्राइ जरूर कर सकते है इस पैलेट में जो यह पिंकिश पीच जो शेड़ा इसे में यूज करें बलश के लिए हाइलाइटिं के लिए मैं यूज करें मेकप रेवलूशन इलुमिनेट हाइलाइटर गाइज यह हाइलाइटर काफी पसंद है मुझे यह बिकुल भी चंकी हाइलाइटर नहीं है बहुत अच्छा मुझे लबता ही हाइलाइटर काफी पसंद है मुझे आप इसे जरू लेटर वाइज में अपनी आई ब्रोज को फिल करने और आईशेडव के लिए ये यूज कर रही हूं, मेकप रेवलुशन अल्टर आईशेडव पैलेट इस पैलेट में से मैं ये डाक ब्राउन शेड़ करूँ है अपनी आईब्रोज को फिल करने के लिए यह देखी गाइस मैंने अपनी आइब्रोस को फिल कर लिया है अब बढ़ते हैं आई मेकप की दरफ रांजिशन शेड के लिए मैं यह कलर यूज कर रही हूं इसमें से क्रीज लाइन के जस्ट बिलू में यह अप्लाई कर रही हूं लाइट ब्राउण शेड और अपने आइस के आउटर वीपे में यह डार्क ब्राउण शेड अप्लाई करूंगी जस्ट बिल्कुल यहां पर थोड़ा सा सेम ब्राउण आई शेड़ को में अपनी लाइट लाइट लाइन पर भी अप्लाई कर लूगी अपने आई लिड पर शिम्री आई शेड़ को अच्छे से प्लेस करने के लिए मैं अप्लाई कर रही हूं आई लिड पर कंसीलर यह देखिए गाइस कंसीलर को मैंने कुछ इस तरह से अप्लाई किया है आई लिड पर मैं अप्लाई कर रही हूं यह पिंक शिम्री शेड़ यह देखिए गाइस मैंने आई शाड़ को कुछ इस तरह से अप्लाई किया है ब्राबून का इलाइट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूं यह शिम्री वाइड शेड़ काजल में में यूज़ कर रही हूं मेबलीन जल आई लाइनर मेरा फेवरेट आई लाइनर यह लोग यह लास्टिंग ए काफी देर तक आपकी आईस पर टिका रहता है और यह वाटर्प्रूफ यह शूपर ब्लाइक है और आपकी आईस को ज़रा भी रिडेट नहीं करता त मुझे बहुत ज़्यादा पसंदा यह आई-लाइनर तो आप इसे ट्राइ कर सकते हैं यह देखिए मैंने इसे कितना यूज भी किया है वेगा एलाइश कलर के हल्प से मैं अपने आई-लाइश को करल कर लूँगी मैं खरी शूगर शूगर मस्कारा के लिए मैं यूज करू स्वाच अविक आइलाश को अच्छा गा आ ट्राय कर सकते हैं यह अपकी आई-लाइश को को अच्छा वोल्यूम çıkar तो अगर अगर ठेख्लेश क के लिए बहूत अच्छा मस्कारा है ये देखिजopia yais मैं अपनी इस वाली आईज का मेक अप कर लिया है complete सेम है जासा ही मैं अपनी दूसरी आईज प्रक्री आपको मिलते हूं वापस देखिजgood yais यहां मेरी दूनों आईज का मेक अप मेने कर लिया है complete लिप्स्टिक के लिए मैं यूज़ कर ह promote शूगर लिक्विड लिप्स्टिक और मेरा शेड है ब्रिंग कोफ पिंग गाईज यह है मेरा फाइनल लुक तो गाईज यह था आज का मेरा इंडियन वेडिंग मेकप लुक आज होब आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे इस वीडियो को like and share जरूर कि साती मुझे नीचे comment section में comments करके जरूर बताएगा कि मैं next video कि इन topics पर बनाऊ so thanks for watching bye bye